हे YTBS की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों मेरे कई सारे व्यूअर्स ये सवाल करते हैं, खास करके honeymoon कपल्स, कि क्या हमें शिमला जाना चाहिए अलग से, क्या हमें मनाली अलग से जाना चाहिए, या शिमला मनाली एक साथ कवर करना चाहिए। तो ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब देने के लिए YTBHARAT channel पर मैं आज क्वेश्चन और आंसर की एक स्मॉल सी सीरीज लेकर के आया हूं। आइए शुरू करते हैं, एक एक करके आपके क्वेश्चन ले लेते हैं और एक एक करके आपको आंसर देना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहला सवाल है कि क्या हमें shimla manali अलग अलग जाना चाहिए या shimla manali एक साथ कवर करना चाहिए। तो मैं दोस्तों आपको आंसर देने जा रहा हूं, बहुत सिंपल है। अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं या दिल्ली एनसीआर के बहुत नियरेस्ट रहते हैं तो आप दिल्ली से शिमला और मनाली अलग अलग जा सकते हैं। और अगर आप दिल्ली और एनसीआर से दूर रहते हैं और आपको ट्रेन या फ्लाइट लेकर के दिल्ली आना पड़ रहा है shimla manali जाने के लिए, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप एक बार में ही शिमला और मनाली होकर के आइए, क्योंकि उससे आपकी ट्रैवल कॉस्ट भी कम हो जाएगी और आप एक बार में ही दोनों जगहों की यात्रा कर सकेंगे। लेकिन जो लोग दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, उसके बहुत नियरेस्ट रहते हैं, उनके लिए बेटर होगा मनाली अलग से जाइए, शिमला अलग से जाइए, खास करके honeymoon कपल्स, क्योंकि वहां पर अलग अलग जाने से आपको थकावट नहीं होगी, आप रेस्ट कर पाएंगे, आराम से घूम फिर पाएंगे, माइंड आपका बहुत शांत रहेगा और आप एक्चुअल में एंजॉय कर पाएंगे। तो I think आपके सवाल का ये जवाब मिल चुका होगा। अब दूसरा सवाल हम ले लेते हैं कि क्या हमें वॉल्वो से जाना चाहिए honeymoon पैकेज के पर या हमें अपनी प्राइवेट कार से जाना चाहिए। तो दोस्तों प्राइवेट कार की अगर आप बात करें तो प्राइवेट कार से भी आप जा सकते हैं, वॉल्वो से भी जा सकते हैं। वॉल्वो भी बहुत कंफर्टेबल होती है और पुश बैक सीट होती है, आराम से पीछे करके आप आराम से उसमें जाकर के यात्रा कर सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। जबकि कार की अगर आप बात करें, थोड़ा सा वहां पर स्पेस की कमी होती है तो उतना एंजॉय नहीं हो पाता, लेकिन कार का अपना ही मजा है। कहीं भी रोकिए, कहीं भी घूमिए, कहीं भी फिरिए, तो दोनों का अपना ही इंजॉयमेंट है। लेकिन अगर आप कॉस्ट की बात करें तो कार में कॉस्ट ज्यादा लगती है और वॉल्वो की बात करें तो वॉल्वो में कॉस्ट काफी कम दामों में आप अपना honeymoon सेलिब्रेट करके आ सकते हैं। तो अगर आपके पास पैसे हैं तो आप अपनी कार करके जा सकते हैं, और अगर आपके पास फंड की कमी है लेकिन प्रॉपर एंजॉय करना चाहते हैं तो आप वॉल्वो ही करके जाइए। ट्रस्ट करिए, आपको दोनों ही चीजों में पूरा एंजॉय आने वाला है। चॉइस is yours, जो भी आपकी चॉइस होगी आप उसको रिकमेंड कर सकते हैं। अब आगे दोस्तों बात कर लेते हैं, क्या हमें honeymoon पर पैकेज लेकर के ही जाना चाहिए या हमें खुद का पैकेज क्रिएट करना चाहिए, या हमें होटल अलग बुक कराना चाहिए, वॉल्वो अलग बुक करवानी चाहिए, या हमें आगे साइट सीन अलग बुक करवाना चाहिए, क्या हम करें। दोस्तों honeymoon के कपल्स के लिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि वो पैकेज ले करके ही जाएं, क्योंकि हर चीज को बुक करवाने में हेडेक भी होती है और आपको पता नहीं होता है। अनट्रस्टी आपके ये लोकल एजेंट्स होते हैं, जैसे साइट सीइंग वाले अनट्रस्टी होते हैं कि आपको वो सर्विस देंगे या एंड टाइम पर मुकन जाएंगे, या आपकी hotel service try and tested क्योंकि होती नहीं है, और ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं जिसमें आगे आपको इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। तो मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आप manali कहीं भी इसके अलावा shimla honeymoon package पे जा रहे हैं तो पैकेज बुक करवा करके जाइए, क्योंकि पैकेज का रेट चाहे आप बुक करें चाहे पैकेज वाले बुक करें हमेशा सेम ही पड़ेगा। चाहे आप ट्राई एंड टेस्ट करके देख लीजिएगा, आपको सेम कॉस्ट पड़ेगी, क्योंकि ट्रैवल एजेंट्स के संपर्क में ये सारी चीजें रहती हैं। वो आपको हैवी डिस्काउंट भी प्रोवाइड करते हैं और आपको कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया जाएगा, आपको नॉर्मल रिटेल के रेट्स पर यह पैकेज प्रोवाइड किया जाएगा। तो कॉस्ट आपको I think या तो सेम पड़ेगी या ज्यादा भी पड़ सकती है। अगर आप manali shimla के पैकेज बुक करना चाहते हैं या किस कहीं के पैकेज बुक करना चाहते हैं तो मैं वीडियो के टाइटल में आपको नंबर देने जा रहा हूं ट्रैवल एजेंट्स का, वहां पर आप कॉल करके बुक कर सकते हैं। इसके साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको नंबर देने जा रहा हूं ट्रैवल एजेंट्स का। बहुत ही कम दामों में अच्छी सर्विस के साथ आपको ये पैकेज प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। इंडिया या अब्रॉड कहीं भी आप जाना चाहते हैं इनसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों बस यही सवाल थे जिनका मैं आपको आज के दिन जवाब देना चाह रहा था। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। और हाँ दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करो, नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब करो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करो और अगर कोई जाना चाहता है तो तुरंत ही शेयर कर दो। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।